YouTube के Advanced Features को कैसे Enable करें। तो जब आप एक न्यू चैनल क्रिएट करते हैं दोस्तों, तो वहाँ पे अभी एक न्यू ऑप्शन आ गया है। जब आप अपने YouTube studio को डेस्कटॉप मोड में ओपन करेंगे, सेटिंग्स में जाएंगे, चैनल में जाएंगे और वहाँ पे फीचर एलिजिबिलिटी पे आप क्लिक करेंगे तो फर्स्ट जो ऑप्शन होता है दोस्तों वो होता है स्टैंडर्ड फीचर्स का, दूसरा होता है इंटरमीडिएट फीचर्स का, और जो थर्ड न्यू जो ऑप्शन आया है वो है Advanced Features का। ठीक है, तो फर्स्ट फीचर जो है वो बाय डिफ़ॉल्ट इनेबल रहता है। सेकेंड फीचर आपके फ़ोन नंबर को वेरीफाई करना होता है, जिसकी मदद से आप थंबनेल को लगा सकते हैं। ठीक है, और उसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं। और जो थर्ड फीचर है एडवांस फीचर दोस्तों, इसमें आप बहुत सारे वीडियो को अपलोड कर सकते हैं एक दिन में, बहुत ज़्यादा लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हैं, पंद्रह मिनट से ज़्यादा का वीडियो अपलोड कर सकते हैं और आपका चैनल मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और बहुत सारी चीज़ें इसमें आपको मिलती है। तो इसको आप कैसे इनेबल कर सकते हैं पूरा डिटेल बताने वाला हूँ। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलता है दोस्तों। एक मिलता है वीडियो वेरिफिकेशन का जो कि न्यू है और ट्रेंडिंग में है और ये सबसे इजी है अभी। और दूसरा है आईडी वेरिफिकेशन का और थर्ड जो है वो है चैनल हिस्ट्री का। तो चैनल हिस्ट्री में मैक्सिमम आपका चैनल टू मंथ ओल्ड होना चाहिए दोस्तों, तब ये ऑटोमेटिक इनेबल हो जाएगा। ठीक है, तो जब आप फर्स्ट टाइम चैनल ओपन करते हैं दोस्तों, न्यू चैनल ओपन करते हैं, उस टाइम तो ये इनेबल नहीं हो सकता है, उसके लिए तो आपको वेट करने होंगे। और जब तक आप वेट करेंगे तब तक आप बहुत सारे Advanced Features को यूज नहीं कर सकेंगे, जैसे अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक लगाना और बहुत सारी चीज़ें। तो अभी मैं आप लोगों को प्रैक्टिकल करके दिखाने वाला हूँ दोस्तों, ऐसा आप कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों। उससे पहले जान लीजिए, मेरा नाम है विकास और बिना कोई टाइम पास आप देख रहे हैं tech helper vikash. तो चलिए बिना कोई टाइम पास बिना कोई बकवास वीडियो शुरू करते हैं।
तो आपको चैनल पे क्लिक करना है दोस्तों, फीचर एलिजिबिलिटी पे क्लिक करना है और यहाँ पे एडवांस फीचर्स पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपके पास तीन ऑप्शन आ रहा है दोस्तों, वीडियो वेरिफिकेशन का, वैलिड आईडी का और चैनल हिस्ट्री का। तो सिंपली आपको एक्सेस फीचर्स पे क्लिक करना है दोस्तों। एक्सेस फीचर्स पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके पास तीन ऑप्शन ओपन हो जाएगा, यूज वीडियो वेरिफिकेशन का, यूज वैलिड आईडी का और यहाँ पे चैनल हिस्ट्री का। तो सिंपली आपको फर्स्ट वाले पे क्लिक करना है दोस्तों, यूज वीडियो वेरिफिकेशन का। इस पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन आएगा, सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे गेट ईमेल का ऑप्शन आ रहा है दोस्तों, तो इस वाले पे आपको क्लिक कर देना है। गेट ईमेल पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपके मेल में एक ईमेल आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं we sent you an email. तो सिंपली आपको डन वाले पे क्लिक कर देना है दोस्तों। डन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो अब आपको अपने मेल को ओपन करना है। अब आप अपने ईमेल को जैसे ही ओपन करेंगे और रिफ़्रेश करेंगे तो आपके मेल में एक मेल आएगा दोस्तों। तो सिंपली आपको यहाँ पे रिफ़्रेश कर लेना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं मेल आ चुका है, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे YouTube वीडियो वेरिफिकेशन का ऑप्शन आ रहा है दोस्तों और यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है स्टार्ट वेरिफिकेशन का। तो सिंपली स्टार्ट वेरिफिकेशन वाले पे आपको क्लिक करना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लोडिंग होगा दोस्तों, तो कुछ टाइम आपको वेट करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एग्री टू वीडियो वेरिफिकेशन का ऑप्शन आ चुका है। स्क्रॉल करते हुए आपको नीचे आना है और यहाँ पे आप चाहें तो पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको परमिशन देना होगा दोस्तों, तो सिंपली आपको अलाउ वाले पे टिक कर देना है। अलाउ वाले पे आप जैसे ही टिक करेंगे इसका मतलब है कि आपने यहाँ पे परमिशन दे दिया है। तो यहाँ पे I agree का ऑप्शन आ रहा है दोस्तों, सिंपली आपको I agree वाले पे क्लिक करना है। I agree पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे tips for a good video का ऑप्शन आ रहा है। तो अब आपके फ़ोन को अपने फेस के सामने रखना है दोस्तों, आँख के सामने रखना है। अब यहाँ पे आपको दूसरे ऑप्शन में बताया जा रहा है कि आपके फेस में, नाक में, मुंह में कोई भी सनग्लास नहीं हो जिससे आपका फेस ढका हुआ हो, और ऐसी जगह आप वीडियो शूट करें जहाँ पे ना तो ज़्यादा ब्राइटनेस हो और ना ही तो डिम लाइट हो, मतलब ना तो ज़्यादा ब्राइट हो और ना ही ज़्यादा लो हो। और यहाँ पे आप ये ध्यान रखें कि वीडियो में सिर्फ आप ही हैं और कोई दूसरा नहीं है, और जहाँ भी आप वीडियो शूट करें वहाँ पे नेटवर्क कनेक्टिविटी अच्छा हो, ठीक है। इसके लिए आप वाईफाई की मदद भी ले सकते हैं। अब सिंपली आपको यहाँ पे कैमरा का परमिशन देना होगा दोस्तों, तो सिंपली आपको अलाउ करना है। अलाउ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका जो कैमरा का परमिशन है वो इनेबल हो जाएगा। तो सिंपली आपको अलाउ वाले पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया दोस्तों, अब मेरा कैमरा ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे आपको ब्लू डॉट देखने को मिल रहा है दोस्तों, तो ब्लू डॉट को आपको फॉलो करना है। ब्लू डॉट जैसे जैसे बोलेगा उस साइड आपके फेस को मूव करना है, ठीक है। यहाँ पे ब्लू डॉट को आपको फॉलो करना है दोस्तों, ये जिधर जा रहा है उधर आपके फेस को करना है। तो अब यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं look directly at your phone का ऑप्शन आ रहा है, तो आपको सामने देखना है। अब लुक डाउन का ऑप्शन आ रहा है, तो आपको नीचे देखना है दोस्तों। एरो वाले पे आप उसको फॉलो कीजिएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं लुक एट your phone का ऑप्शन आ रहा है। तो अब ये प्रोसेसिंग हो रहा है दोस्तों और यहाँ पे अपलोडिंग your video का ऑप्शन आ चुका है। तो अब ये वीडियो अपलोड होगा दोस्तों। यहाँ पे अब प्रोसेसिंग हो रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं अपलोडिंग your video का ऑप्शन आ रहा है, तो मतलब वीडियो अब अपलोड हो रहा है। तो यहाँ पे आपको कुछ टाइम वेट करना है दोस्तों, जब तक आपका वीडियो ना अपलोड हो जाए। तो यहाँ पे वीडियो अपलोड हो चुका है दोस्तों और यहाँ पे आप देख सकते हैं your video is in review का ऑप्शन आ रहा है, मतलब आपका वीडियो अपलोड हो चुका है, अब ये रिव्यू में जा चुका है। अब 24 आवर्स के अंदर आपका वीडियो वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो जाएगा दोस्तों। 24 आवर्स के अंदर कभी भी आपका वीडियो वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो सकता है। तो यहाँ पे मैं कट करता हूँ दोस्तों, सिंपली अपने यूट्यूब स्टूडियो को डेस्कटॉप मोड में ओपन करता हूँ, यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है। सेटिंग्स पे आता हूँ और यहाँ पे चैनल पे जाने के बाद फीचर एलिजिबिलिटी पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे एडवांस फीचर्स पे क्लिक कर देता हूँ। एडवांस फीचर्स पे मैंने जैसे क्लिक किया तो यहाँ पे एक्सेस फीचर्स का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक कर देता हूँ, गोट it पे क्लिक कर देता हूँ। इस पर मैंने जैसे ही क्लिक किया दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोसेसिंग हुआ और यहाँ पे पेंडिंग का ऑप्शन आ रहा है, मतलब यहाँ पे मेरा जो वीडियो वेरिफिकेशन है वो रिव्यू में है दोस्तों और अभी पेंडिंग में है, क्योंकि रिव्यू में है जब तक सक्सेसफुल ना हो जाए, मेल ना आ जाए, तब तक ये पेंडिंग में रहेगा। तो इस टाइप से आप बिल्कुल आसानी से वीडियो वेरिफिकेशन कर सकते हैं दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल में प्रेस।